नमस्कार साथियों, iSTUDY Online में मैं अनिल सैनी आप सभी का एक बार फिर स्वागत करता हूं। तो हम चर्चा कर रहे थे अपने Differential equation के पार्ट के ऊपर। Differential equation यानी कि अवकल समीकरण, ये वाला चैप्टर अपना चल रहा था, ठीक है। यानी कि ये वाला पेपर अपना स्टार्ट कर रखा था अपन ने, और चैप्टर नंबर सेकंड इसमें देख रहे थे जिसका नाम है प्रथम कोटि के अवकल समीकरण जो प्रथम घात के ना हो, यानी कि फर्स्ट ऑर्डर लेकिन हायर पावर के जो Differential equation थे उसके ऊपर हम चर्चा कर रहे थे। लास्ट क्लास तक अपन ने इसके चार टॉपिक पे डिस्कशन कर लिया था। नंबर एक किया था equation solvable for P, number दो था equation solvable for Y, number तीन था equation solvable for X, number चार था लैग्रांज और क्लेरो के समीकरण, लैग्रांज और क्लेरो के समीकरण, इनके ऊपर हम चर्चा कर रहे थे। लैग्रांज के बारे में मैंने आपको बताया था कि कैसे पता चलेगा कि कौन सी इक्वेशन लैग्रांज की है, कौन सी इक्वेशन क्लेरो की है। तो लैग्रांज के लिए मैंने बताया था साथियों आपको कि y बराबर बराबर अगर अपने पास x के साथ में कोई p का फंक्शन है और इसके साथ में कोई p का फंक्शन है, क्लियर सभी स्टूडेंट को, मतलब ये अलग p का फंक्शन होगा, ये अलग p का फंक्शन होगा, तो ये इक्वेशन तो कौन सी होगी, अपनी लैग्रांज की इक्वेशन होगी। और ये जब इसका सॉल्यूशन कैसे करेंगे, सबसे पहले x के रिस्पेक्ट में इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे। डिफ्रेंशिएट करने के बाद हम dy by D x की जगह हम p रखेंगे, p रखने के बाद इस इक्वेशन का कैलकुलेशन करेंगे और ये इक्वेशन बनेगी अपनी, मोस्ट ऑफ ध्यान रखना, dx upon d p के रूप में एक लीनियर इक्वेशन, और इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालना है। इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालने के बाद इसका कंप्लीट सॉल्यूशन करके जो भी पी एक्स का मान आए उसको वापस अपनी इस इक्वेशन में रखना है, तो अपनी लैग्रांज की इक्वेशन सॉल्व हो जाती है। क्लियर है। क्लेरो की इक्वेशन कैसे पहचानते हैं, इसके लिए ध्यान रखना y बराबर पी एक्स, यानी कि x इस x के मल्टीपल में हमेशा p होगा। यहां तो क्या होता है, x के मल्टीपल में p का फंक्शन होता है, यहां x के मल्टीपल में सिर्फ p होगा और इसके साथ में कोई प्लस में p का फंक्शन होगा, तो ये मेरी क्लेरो की समीकरण कहलाती है, ठीक है। और इसका सॉल्यूशन कैसे किया था, वही x के रिस्पेक्ट में अवकलन करते हैं। अवकलन करने के बाद हमें dy by D x बराबर जीरो मिलता है, यहाँ से y बराबर कोई कांस्टेंट c मिलता है। अपने को इतना काम करने की जरूरत नहीं है, जैसे ही ये पता चलेगा ये क्लेरो की समीकरण है, सीधा y बराबर कांस्टेंट रख दो, ठीक है, कांस्टेंट सॉरी p बराबर कांस्टेंट रखते थे, ठीक है, जो भी था कांस्टेंट रख दो। कांस्टेंट रखने के बाद हमें हमारा आंसर मिल जाएगा। p बराबर क्या रखना था, कांस्टेंट रखना था, और अपनी समीकरण सॉल्व हो जाती है। तो यहाँ तक अपन लास्ट क्लास में चर्चा कर चुके थे।
आज की क्लास में हम आगे बढ़ेंगे और चर्चा करेंगे नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, जो नंबर पाँच टॉपिक है उसमें चर्चा हम करेंगे। यानी कि जो इक्वेशन, इस प्रकार की इक्वेशन हमें दी हुई होगी कि उसमें से अगर हम थोड़ा सा चेंज कर दें, ठीक है, अगर हम इक्वेशन में थोड़ा सा चेंज कर दे तो वो क्लेरो के रूप में चेंज हो जाएगी। इसके लिए कोई स्पेशल कोई मेथड नहीं है, कोई रूल नहीं है, लेकिन बस हमें दो तीन चीज़ें अगर हम ध्यान में रख लेंगे तो हमें आइडिया हो जाएगा कि क्या चीज़ें पुट करने से अपनी इक्वेशन क्लेरो में बदल जाएगी। तो चर्चा स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं कि नेक्स्ट टॉपिक पर जाने से पहले कि आप किसी भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हो, चाहे राजस्थान के हो, चाहे शेखावाटी के हो, चाहे कोटा के हो, चाहे बीकानेर के, उदयपुर के, जोधपुर के, अलवर के, ठीक है, किसी भी यूनिवर्सिटी से आप बिलोंग करते हो तो आपके लिए ये अच्छी बात है कि इस बार iSTUDY Online के द्वारा सारे के सारे बैचेज सेपरेट हैं। मीन्स कोटा का बैच अलग है, राजस्थान का अलग है, शेखावाटी का अलग है, बीकानेर का अलग है, जितनी भी यूनिवर्सिटी चल रही हैं सबके बैचेज अलग अलग हैं, ठीक है। आपको ज्वाइन करने के लिए क्या करना होगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया हुआ है अपने ऐप का, ऐप वहां से डाउनलोड करो। डाउनलोड करने के बाद आपको अपने मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डालकर रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपका ऐप खुलेगा। ऐप में नीचे आपको स्टोर का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ जाओ। जैसे स्टोर के ऑप्शन में जाओगे आपको सारे के सारे बैचेस दिख जाएंगे। ऊपर कोर्स के ऊपर आपको मोटे मोटे अक्षरों में आपकी यूनिवर्सिटी का नाम लिखा हुआ दिखेगा, ठीक है। कोटा तो कोटा, अजमेर तो अजमेर, भरतपुर तो भरतपुर, ठीक है, राजस्थान तो राजस्थान, जो भी यूनिवर्सिटी के आप स्टूडेंट हो वो आपको दिख जाएगा। फिर फर्स्ट ईयर में ज्वाइन होना चाहते हो तो फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर में तो सेकंड ईयर, फाइनल ईयर में तो फाइनल ईयर। इस प्रकार से आपको सारे के सारे बैचेस 2021-22 के सेशन के मिल जाएंगे। मीन जो सेशन अब स्टार्ट होगा उसके आपको सारे के सारे कोर्सेज मिल जाएंगे। जहां रेगुलर रूप से फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ की क्लासेस चलती हैं। आपको ज्वाइन होने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक एक सौ इक्कीस रुपये का हमारा जो प्लेटफॉर्म हैंडलिंग चार्ज है वो पे करना होगा। उसके बाद आप कंप्लीट कोर्स एग्ज़ाम ख़त्म होने तक, यानी कि एंड एग्ज़ाम एंड होने तक आपको ये कोर्स मिलेगा, ठीक है। ये नहीं है कि ये एक पेपर का चार्ज है या एक मंथ का चार्ज है, ये कंप्लीट कोर्स का चार्ज है, ये कंप्लीट कोर्स का चार्ज है, वो भी आपको वन टाइम पे करना होगा, एक ही बार पे करना है। उसके बाद सारी मगजमारी ख़त्म, रोज़ उठो और क्लास अटेंड करो, बस इतना ही है। तो समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाहता हूँ कि आप जहाँ कोचिंग में दस बारह पंद्रह हज़ार रुपये खर्च करते हो, आने जाने के पैसे, रहने के पैसे, खाने के पैसे, तो ये चीज़ें सिर्फ और सिर्फ आप पढ़ लो कहीं से भी, वही बात है। जैसे इस बार की बात करें तो जो भी एग्जाम्स हुई पता है iSTUDY Online से बेस्ट किसी ने नहीं किया, ठीक है, मतलब किया होगा लेकिन iSTUDY Online के द्वारा जो जो चीज़ें प्रोवाइड करवाई गई थी उनसे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं मिले, ठीक है। आप बच्चों के स्टूडेंट के रिव्यूज़ पढ़ सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ें समझ में आ गई होगी। नोट्स का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है वीडियो के, ठीक है, ऐप का लिंक भी दिया हुआ है और नोट्स का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो ये चीज़ें समझ में आ गई होगी आपको, क्लियर है सभी स्टूडेंट को। तो बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। आज का जो टॉपिक है समीकरण जो क्लेरो में क्लेरो में परिवर्तित होने योग्य हो, यानी कि equation reducible in Clairaut equation, equation reducible in Clairaut equation, इसकी हम चर्चा करते हैं। क्लेरो इक्वेशन जो रिड्यूस की जा सके, ठीक है। तो मैंने अभी आपको क्या बताया था कि इसका कोई स्पेशल रूल नहीं होता, ठीक है, इस इक्वेशन का कोई स्पेशल रूल नहीं होता इसको लिखने का, चेंज करने का, बस हमें कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी होती है, उन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है और इक्वेशन को बदलना है, ठीक है। अब हमें किन चीज़ों का ध्यान में रखना है वो चीज़ें आप देख लो। फर्स्ट चीज़ तो आपको ध्यान से देखो, इक्वेशन का रूप अगर क्लेरो में नहीं है, ठीक है, क्लेरो में नहीं है, आपको दिख जाएगा, क्लेरो होगा तो पीएक्स होगा उस समीकरण में, पीएक्स नहीं है, एक्स के मल्टीपल में पी का फंक्शन नहीं है, इसका मतलब वो लैग्रांज भी नहीं है, मतलब आपको ये पता चल गया है कि भाई साहब ये लैग्रांज नहीं है, ये क्लेरो भी नहीं है। तो हमें क्या पता चल गया कि ये इक्वेशन को हमें चेंज करना है क्लेरो के अंदर। उसको चेंज करने के लिए ध्यान रखना, मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताता हूँ आपको, उन्हीं पे फोकस करना है। नंबर एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, आपको उस समीकरण में y स्क्वायर बराबर v पुट करना है। तो यहाँ से इसका अवकलन करूंगा तो two y d y by d x बराबर आपको d v upon d x मिलेगा। क्लियर सभी स्टूडेंट को? D y by d x का मतलब क्या होता है, p होता है, इसको कुछ और मान लो, जैसे कैपिटल पी मान लेता हूं मैं, ठीक है। क्लियर सभी स्टूडेंट को? इसको क्या मान लेता हूँ, कैपिटल पी। तो जहां जहां इक्वेशन में टू वाई पी है वहां तो रख दो कैपिटल पी, ठीक है, या मान लो वाई पी है तो उसकी जगह भी कैपिटल पी, वाई स्क्वायर जहां बन रहा है वहां वी रख दो, आपकी इक्वेशन क्लेरो में चेंज हो जाएगी, ठीक है। आपको फर्स्ट ये देखना है, अगर मान लो उस इक्वेशन में वाई स्क्वायर भी नहीं है, देखो मैं हर एक चीज क्लियर कर रहा हूं, ध्यान से सुनना। इक्वेशन में मान लो वाई स्क्वायर नहीं है, एक्स, पहले तो वाई स्क्वायर की बात कर रहे हैं, ठीक है, वाई स्क्वायर नहीं है तो ध्यान रखना उसमें एक्स स्क्वायर होगा, उसमें एक्स स्क्वायर होगा। तो नंबर दो यही चीज आती है कि अगर इक्वेशन में एक्स स्क्वायर की टर्म हो तो ध्यान रखना एक्स वाई एक्स स्क्वायर बराबर यू मान लो, इसका अवकलन करो two x D x upon d y बराबर d u upon d y. Clear सभी स्टूडेंट को? ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है। किस कंडीशन में, अगर आपके पास एक्स स्क्वायर बराबर दिया हुआ हो, ठीक है, एक्स स्क्वायर बराबर आपको दिया हुआ हो, तब आपको ये कंडीशन ध्यान में रखनी है। क्लियर? या ध्यान रखना टू एक्स डी एक्स बराबर डी यू, ये भी लिख सकते हो इसको, ठीक है, टू एक्स डी एक्स बराबर डी यू. बात आ गई समझ में? क्लियर है सभी स्टूडेंट को? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब मान लो किसी इक्वेशन में एक्स स्क्वायर की टर्म भी हो और वाई स्क्वायर की टर्म हो, दोनों की टर्म हो, ठीक है। पहले केस की बात की, अगर समीकरण में वाई स्क्वायर की टर्म हो तो वाई स्क्वायर की जगह v रख दो, अगर समीकरण में एक्स स्क्वायर की टर्म हो तो समीकरण में u रख दो। मान लो अगर समीकरण में वाई स्क्वायर की टर्म भी है और एक्स स्क्वायर की टर्म भी है तो वाई स्क्वायर बराबर v रख दो, एक्स स्क्वायर बराबर u रख दो, टू वाई डी वाई बराबर d v and two x d x बराबर डी यू. यहाँ से समीकरण, इस समीकरण एक, समीकरण दो, समीकरण एक में दो का भाग दे दो तो two y d y by d x upon two x बराबर d v upon d u. Clear सभी स्टूडेंट को? टू से टू कैंसिल, तो d y by d x बराबर x upon y d v upon d x, x को इधर ले गया, वाई को इधर ले आया। क्लियर सभी स्टूडेंट को? डी यू, इसकी जगह क्या लिख सकता हूँ, पी बराबर एक्स अपॉन वाई, इसकी जगह कोई कैपिटल पी मान लो तो x upon y capital P, ये हमें समीकरण में पुट करने हैं। क्लियर सभी स्टूडेंट को? आगे बढ़ते हैं। मान लो समीकरण में अपने पास x square plus y square की टर्म हो तो इसको भी we square मान लो, ठीक है। मान लो समीकरण में x प्लस वाई हो तो इसको यू मान लो, ठीक है। इसके अलावा हमें समीकरण में कुछ नहीं मिलेंगे, दोनों आ जाए, x square plus y square भी आ जाए और ये भी आ जाए तो दोनों को मान लो, ठीक है। अब मान लो सर समीकरण में y हो, सिर्फ वाई स्क्वायर भी ना हो, एक्स स्क्वायर भी ना हो, तो उस कंडीशन में आप तो वाई स्क्वायर बराबर v ही मानो, ठीक है। वाई स्क्वायर बराबर क्या मानो, v ही मानो, तो आपका काम हो जाएगा, ठीक है। वाई स्क्वायर बराबर क्या मानो, v ही मानो, v मानोगे तो अपना काम बन जाएगा। बस हमें इतना ही इस क्वेश्चंस में, इन इक्वेशंस में ध्यान में रखना है। क्लियर सभी स्टूडेंट को? ये v ही मानना है, स्क्वायर किसी में नहीं मानना, ठीक है, स्क्वायर अपने को किसी में नहीं मानना। तो इन प्रतिस्थापन से, इन चीज़ों के सब्स्टिट्यूशन से अपनी जो इक्वेशन दी हुई है वो क्लेरो में चेंज हो जाएगी। फर्स्ट मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, ध्यान से सुनना। अगर समीकरण आपको देखने पे ये पता चल रहा है कि भाई साहब ये ना तो क्लेरो में है ना लेंगराज में है, तो ध्यान रखना वो इक्वेशन आपकी चेंज होगी किसमें, क्लेरो में। चेंज करने के लिए हमें क्या करना है, चेंज करने के लिए हमारे पास कुछ प्रतिस्थापन है, कुछ मेथड्स है। वैसे इसके कोई रूल नहीं है, कोई मेथड नहीं है, लेकिन आपको देखने पर पता चल जाएगा कि हाँ मैं इसके बराबर क्या पुट करूं। जब अपन क्वेश्चन सोल्व करेंगे तो आपको हर एक चीज़ का आइडिया हो जाएगा।
तो मैं क्या कहता हूं कि साहब पहली मेरी इक्वेशन थी, ठीक है, उसमें मान लो वाई स्क्वायर की कोई टर्म आ रही है, ठीक है, सिर्फ वाई स्क्वायर की टर्म आ रही है और कुछ नहीं आ रहा, तो वाई स्क्वायर के बराबर v रख दो, सोल्व कर दो, सोल्व करने के बाद प्रतिस्थापन कर दो, समीकरण क्लेरो में बदल जाएगी। मान लो समीकरण में एक्स स्क्वायर की टर्म है तो एक्स स्क्वायर बराबर यू रख दो, अवकलन कर दो, अवकलन करने के बाद सब्स्टिट्यूशन कर दो, इक्वेशन क्लेरो में बदल जाएगी। मान लो इक्वेशन में एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर दोनों की टर्म हो तो दोनों के बराबर कुछ मान लो और समीकरण में सब्स्टिट्यूट कर दो। मान लो समीकरण में x square plus y square की टर्म आ रही हो और साथ में एक्स प्लस वाई की टर्म आ रही हो तो इसको v इसको यू के मीन्स कहने का मतलब है आपको तो जो भी टर्म एक्स्ट्रा आ रही है ना उसी को मान लो, ठीक है, उसी को क्या कर लो, मान लो, बस इतना ही आपको ध्यान में रखना है। बढ़ते हैं इसके क्वेश्चंस की तरफ, इसके क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं और उनको देखते हैं। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इनके क्वेश्चंस के ऊपर। क्वेश्चन नंबर एक लेते हैं, क्वेश्चन नंबर एक दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर एक लेते हैं, देखना क्वेश्चन दिया हुआ है y minus two x p, y minus two x p plus a y p square बराबर जीरो, ठीक है, ये हमें क्वेश्चन दिया हुआ है। सबसे पहले ये पता लगाओ क्या ये क्लेरो में है क्या? क्लेरो में तो नहीं है भाई साहब, क्यों नहीं है? क्योंकि x के मल्टीपल में टू पी आ रहा है, लेकिन आना क्या चाहिए, p आना चाहिए। अगर p आता तो अपन सोच सकते थे, तो क्लेरो में तो है नहीं। लांगराज का भी चेक कर लो, ठीक है, लांगराज में भी देखते हैं, y कॉमन लो तो बचेगा क्या, वन प्लस पी स्क्वायर बराबर में टू एक्स पी, ठीक है, तो y बराबर two x p upon one plus p square. क्या ये लांगराज इक्वेशन है क्या? नहीं है, क्योंकि लांगराज तो क्या कहता है, y बराबर x इंटू कोई फंक्शन p का प्लस एफ पी, मतलब x के साथ में p का फंक्शन तो यहां आ रहा है लेकिन प्लस में कोई p का फंक्शन और आना चाहिए जो नहीं आ रहा, मीन्स ये लांगराज भी नहीं है। अब आपको पता चल गया कि सर ये ना तो लांगराज की इक्वेशन है ना ये क्लेरो की इक्वेशन है। क्लियर है सभी स्टूडेंट को? ना तो लांगराज की इक्वेशन है ना ये क्लेरो की इक्वेशन है, तो सर ये सब्स्टिट्यूट हो सकती है। अब देखो इसमें ना तो वाई स्क्वायर की टर्म है ना एक्स स्क्वायर की टर्म है, तो उस कंडीशन में मैंने बताया था कि आप तो बिना सोचे समझे वाई स्क्वायर बराबर वी रख दो, ठीक है। जब एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर की टर्म ना हो तो क्या करेंगे, वाई स्क्वायर बराबर वी रख दो, ठीक है। अवकलन करो अब, two y d y by d x बराबर d v upon d x. अब हम जानते हैं इसका मान तो क्या होता है p, तो टू वाई पी बराबर इसको कोई कैपिटल पी मान लो, इसको क्या मान लो कैपिटल पी, या इसको पी डैश मान लो, ठीक है, ताकि कंफ्यूजन ना हो। इसको क्या मान लो पी डैश, और ब्रैकेट में लिख दो जहां पी डैश बराबर d v upon d x है। क्लियर सभी स्टूडेंट को, पी डैश बराबर क्या है d v upon d x है। यहां से देखो अब सारे के सारे प्रतिस्थापन कर दो, पुट कर दो, तो सॉल्यूशन देखना y माइनस टू वाई को नीचे ले जाओ तो स्मॉल पी बराबर p dash upon two y, ठीक है, तो माइनस का टू एक्स, पी की जगह क्या रखना है p dash upon two y plus a y, p square की जगह क्या रखना है p dash square upon four y square बराबर में जीरो। ये इक्वेशन हमें मिल गई। क्लियर है सभी स्टूडेंट को। आगे बढ़ते हैं, आगे यहां से मैं क्या करता हूं, ये एक पावर कैंसिल हो जाएगी, तो y minus two x p dash upon two y plus a p dash square upon four y बराबर जीरो। यहां से टू से टू कैंसिल हो गया। क्लियर सभी स्टूडेंट को। अब मैं y को एलसीएम ले लेता हूं, ठीक है, y को एलसीएम ले लेता हूं, तो y square minus x p dash upon y पूरे पे plus a p dash square, और साथ में फोर भी ले लो, साथ में फोर भी ले लो, तो four y square four x p, ये four y a p dash square बराबर जीरो, इसको उधर जीरो में भेज दो, तो four y square minus four x p dash plus a p dash square बराबर जीरो। क्लियर सभी स्टूडेंट को। वाई स्क्वायर की जगह हमें क्या रखना था, v रखना था, तो वाई स्क्वायर की जगह v रख दो, तो four v minus four x p dash plus a p dash square बराबर जीरो। क्लियर सभी स्टूडेंट को। अब एक चीज देखो ध्यान से, हमने क्या लिखा था, y बराबर अपनी इक्वेशन होती है, y बराबर अपनी क्या होती है, इक्वेशन होती है, तो ये इक्वेशन अपनी किसके बराबर होगी, v के बराबर होगी कि नहीं होगी, ये इक्वेशन अपनी v के बराबर होगी ना, तो v बराबर four x p dash minus a p dash square upon में फोर डिवाइड कर दो, तो v बराबर फोर से फोर कैंसिल, तो x p dash minus a p dash square upon four. ये अपनी इक्वेशन क्लेरो की है या नहीं है ये बताओ पहले तो। देखो अब कई स्टूडेंट सोच रहे होंगे कि ये क्लेरो की कहाँ से हो गई, अरे क्लेरो की तो है, ध्यान से देखो क्लेरो की इक्वेशन क्या कहती है कि सर y बराबर x के साथ में p होना चाहिए, प्लस में p का कोई फंक्शन होना चाहिए, ये क्लेरो कहता है। यहां p का मतलब क्या होता है, यहां p का मतलब होता है dy by D x, यानी कि ये y और ये y, ठीक है। इस इक्वेशन को इस प्रकार भी तो लिख सकता हूं, y बराबर x dy by d x plus f p, एक ही बात है। अब देखो ये y, ये y, क्लियर सभी स्टूडेंट को, ये y तो ये y, क्लियर सभी स्टूडेंट को। अब यही चीज देखो, ये p डैश का मतलब क्या है, इस इक्वेशन का मतलब यही तो है, v बराबर x d p upon d x, sorry x d v upon d x minus a p dash square upon four, ये v ये v, ठीक है, मतलब यही तो चीज है, ये यहाँ y था y था, बस यहाँ वर्ड्स क्या हो गए, चेंज हो गए, यहाँ अल्फाबेट चेंज हो गए, वहां क्या था y था तो यहाँ v आ गया। अल्फाबेट तो कुछ भी हो सकता है, y हो सकता है, x हो सकता है, z हो सकता है, r हो सकता है, s हो सकता है, t हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। क्लियर सभी स्टूडेंट को, कुछ भी हो सकता है। तो यहां से देखो ये किसमें दिख रही है आपको, क्लेरो में दिख रही है, ठीक है, क्योंकि v है, यहाँ क्या दिया हुआ है, v बराबर दिया हुआ है, v बराबर दिया हुआ है, तो आपको दिख रहा है p के साथ में। अब p डैश अपन ने ले लिया dv अपॉन dx को, क्योंकि p डैश क्यों लिया, क्योंकि p अपन ने पहले लिया हुआ है, और कैपिटल P लेते तो थोड़ा कंफ्यूजन में चलता मामला कि पता ही नहीं चलता, इसलिए मैंने p डैश से डिनोट कर दिया इसको, कोई फर्क नहीं पड़ता, p डैश से डिनोट कर दिया। तो p के साथ में x आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, प्लस में प्लस लगा के इसको माइनस का कर दो, एक ही बात है। तो प्लस में p का कोई फंक्शन आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, मतलब ये समीकरण हो गई किसकी, ये समीकरण क्लेरो की है। अतः अतः यह समीकरण क्लेरो की है, इसलिए हम क्या करते हैं, पुट पी डैश बराबर सी कोई कांस्टेंट पुट कर देते हैं। तो देखना v बराबर x c minus a c square by four, four LCM ले लो, तो फोर we बराबर four x c minus a c square, v की जगह वापस वैल्यू पुट कर दो तो फोर वाई स्क्वायर बराबर four x c minus a c square, ये क्या होगा अपना फाइनल आंसर होगा। यही क्या होगा दोस्तों, अपना फाइनल आंसर होगा। चाहो तो चार का भाग दे दो पूरी समीकरण में, तो वाई स्क्वायर बराबर x c minus a c square upon four, ये क्या आ गया अपना फाइनल आंसर आ गया इस इक्वेशन का। क्लियर सभी स्टूडेंट को? तो इक्वेशन ये समझना, ये क्लेरो की है, समझ में आ गया होगा क्यों है क्लेरो की, ठीक है, कंपैरिजन करने पे पता चल जाता है इक्वेशन क्लेरो की किस प्रकार से है। तो क्वेश्चन समझ में आया सभी स्टूडेंट को। आगे बढ़ते हैं, और अगला क्वेश्चन लेते हैं अब। देखो क्वेश्चन सारे इसी टाइप के हैं, पूरी की पूरा चैप्टर नंबर दो एकदम इजी था। चैप्टर नंबर दो आपने पढ़ा, अच्छा लगा होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन आपको दिया हुआ है x square y minus p x बराबर बराबर वाई पी स्क्वायर बराबर वाई पी स्क्वायर। इसका सॉल्यूशन करते हैं, ठीक है। इसका क्या करते हैं, सॉल्यूशन करते हैं। तो सॉल्यूशन करने के लिए ध्यान रखना इसमें एक्स स्क्वायर आ रहा है, ठीक है। एक चीज और ध्यान रखना, एक्स स्क्वायर आ रहा है, ठीक है, साथ में तो वाई स्क्वायर तो हमेशा के लिए कुछ ना कुछ मानना ही पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि वाई स्क्वायर को तो या वाई को तो रिड्यूस करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो इसमें मान लो, माना या लेट एक्स स्क्वायर बराबर you and Y square बराबर वी, इसको क्या लिख सकते हो, टू एक्स डी एक्स बराबर d u and two y d y बराबर डी वी. भाग दे दो इस इक्वेशन में इसका, तो two y d y upon two x d x बराबर d v upon d u, दो से दो कैंसिल, एक्स वाई को उधर भेज दो, तो d y upon d x बराबर x upon y d v upon d u. यहां से देखना d y by d x की जगह क्या लिख सकता हूं, पी लिख सकता हूं, एक्स अपॉन वाई, इसको पी डैश लिख दो, सिंस पी डैश बराबर d v upon d u. Clear सभी स्टूडेंट को? अब देखो एक चीज देखना, इस बार जो क्लेरो की इक्वेशन बनेगी वो किस प्रकार की बनेगी, ध्यान से देखो। P बराबर क्या होता है, d y by d x होता है, ठीक है। तो क्लेरो की इक्वेशन इस केस में होती है y बराबर पी एक्स प्लस पी का कोई फंक्शन, यही तो होती है। यहां कौन होता है, ये x कौन है जो इसके रिस्पेक्ट में हुआ है, ये वाला x यहां आ रहा है, ठीक है, और ये वाला y जो है वो बराबर में आ रहा है। मींस क्लेरो की जो इस बार इक्वेशन बनेगी वो कुछ इस प्रकार की बनेगी। यहां y की जगह क्या है, dv अपॉन डी एक्स है, तो यहां dy upon D x था तो y के बराबर आ रही थी, यहां dv अपॉन डी एक्स है तो v के बराबर आएगी, ठीक है। P की जगह p डैश आएगा, p की जगह क्या आएगा, p डैश आएगा। और यहां देखो किसके रिस्पेक्ट में हो रहा है, u के रिस्पेक्ट में, यहां x के रिस्पेक्ट में था इसलिए मल्टीपल में x आया, यहां u के रिस्पेक्ट में हो रहा है तो मल्टीपल में कौन आएगा, u आएगा, प्लस का F P dash. इस प्रकार की समीकरण आपकी आएगी इसके अंदर, तभी वो क्लेरो की होगी। तो I hope आपको ये समझ में आने, मेन मुद्दा क्या है कि स्टूडेंट यहाँ थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाते हैं कि इस बार किस प्रकार से क्लेरो की इक्वेशन बनेगी। तो ये चीज यही दर्शाती है कि आपकी जगह, इनकी जगह d u upon d y हो सकता है, d u d v upon d x हो सकता है, एनीथिंग कुछ भी हो सकता है, क्योंकि वो अपने प्रतिस्थापन पे डिपेंड करता है, अपन ने क्या सब्सटीट्यूट किया है उसके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो पूरी की पूरी इक्वेशन फिर उसी में बदलनी चाहिए। तो देखो ये सारी की सारी चीजें हम चेंज करते हैं, लिखते हैं। तो देखो एक्स स्क्वायर एक बार ऐसा का ऐसा रहने दो, y भी एक बार ऐसा का ऐसा रहने दो, p की जगह पुट कर दो x upon y p dash और x ऐसा का ऐसा रहने दो तो x square हो गया, फिर बराबर y ऐसा का ऐसा रखने दो, p square की जगह x square upon y square p dash square. Clear सब स्टूडेंट को? यहां से y LCM लो तो x square y square minus x square p dash upon y बराबर y से एक पावर कैंसिल हो गई तो x square upon y p dash square. अब y से y उड़ा दो तो y से y उड़ा दिया तो अपने पास इक्वेशन आ गई x square y square minus x square p dash square p dash बराबर x square p dash square. अब बचे हुए भी पुट कर दो, एक्स स्क्वायर की जगह क्या पुट करना है, u put करना है, वाई स्क्वायर की जगह हमें v put करना है तो v आ गया, माइनस एक्स स्क्वायर की जगह u p dash बराबर u p dash square. Clear सभी स्टूडेंट को? यहां से देखो u को नीचे भेज दो, ठीक है, u को क्या कर दो, नीचे भेज दो, तो v minus u p dash बराबर u upon u p dash square, u से u cancel, तो v बराबर u p dash plus p dash square. देखो जो इक्वेशन हमने लिखी थी वही तो आ रही है, इसी रूप में तो बताई थी मैंने, क्या कहा था, v बराबर u p यानी कि p dash plus f p dash, यही तो फॉर्मेट आ रहा है। तो ये किसकी इक्वेशन हो गई, ये अपनी क्लेरो की इक्वेशन हो गई। ये किसकी इक्वेशन हो गई, क्लेरो की इक्वेशन हो गई। तो मैं क्या कहूंगा, अतः यह है, अतः यह क्लेरो की समीकरण है। किसकी समीकरण है दोस्तों, क्लेरो की समीकरण है। यह क्लेरो की समीकरण है। क्लेरो की समीकरण हो गई तो हम क्या करेंगे कि साहब आप पी डैश बराबर कोई कांस्टेंट पुट कर दो, पी डैश बराबर क्या कर दो, कोई कांस्टेंट पुट कर दो तो आंसर मिल जाएगा। तो v बराबर u c plus c square. Clear सब स्टूडेंट को? वापस वैल्यूज पुट कर दो, v की जगह क्या लिखा था मैंने, V की जगह वाई स्क्वायर, u की जगह x square, c plus c square, ये क्या होगा, अपना फाइनल आंसर होगा। आई होप सभी स्टूडेंट को ये क्वेश्चन भी क्लियर हो चुका होगा, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। बस यही चीज ध्यान में रखो, हर बार y स्क्वायर की जगह तो v मानना ही मानना है, y स्क्वायर की जगह तो v मानना ही मानना है। अगर x स्क्वायर की टर्म है तो वहां x स्क्वायर बराबर u भी मानना है, ठीक है। तो ये चीज़ समझ में आ गई होगी। तो जितने भी क्वेश्चंस हम करते जा रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आपको ये मेथड क्लियर होता जा रहा होगा। देखो ये चैप्टर नंबर दो ऐसे मान लो फोकट के से ही नंबर है, क्योंकि छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं इसमें, ठीक है। चैप्टर नंबर दो भी एकदम इजी था, लेकिन कुछ हद तक वो चैप्टर बड़ा था, ठीक है, कुछ हद तक वो चैप्टर बड़ा था। ये एकदम इजी सा चैप्टर है चैप्टर नंबर दो, तो इसको फोकस रखिए। और एक चीज़ और बता देता हूँ, ये चैप्टर नंबर दो जो है वो इकलौता ही चैप्टर है। इकलौता कहने का मतलब है कि ये इस टाइप का इकलौता है, ठीक है। आगे हमें इस टाइप का और चैप्टर नहीं मिलेगा, हमें वापस चैप्टर जो मिलने स्टार्ट होंगे वो जो चैप्टर नंबर फर्स्ट है उसके जैसे है, मतलब उसके आगे के पार्ट पे हम जाएंगे। वो कौन सा था, प्रथम डिग्री प्रथम घात के, इस बार द्वितीय डिग्री द्वितीय घात के आ जाएंगे, ठीक है। तो वो वहीं से चलेगा आगे। आगे एक क्वेश्चन लेते हैं अलग टाइप का क्वेश्चन दिया हुआ है, x square plus y square minus two sorry one plus p minus two x plus y one plus p x plus y p x plus y p plus x plus y p का whole square plus x plus y p का होल स्क्वायर बराबर जीरो। एक बार क्वेश्चन को दोबारा चेक कर लेते हैं, थोड़ा बड़ा है, गलती ना हो जाए। X square plus y square into one plus p का होल स्क्वायर है, x square plus y square one plus p का whole square minus two x plus y one plus p x plus y p plus x plus y p का होल स्क्वायर। ये क्वेश्चन हमें दिया हुआ है, करते हैं दोस्तों इसका सॉल्यूशन, ठीक है। सबसे पहले तो एक काम करो, पूरी समीकरण में वन प्लस पी के होल स्क्वायर का भाग दे दो तो थोड़ा सा अलग टाइप का इक्वेशन बन जाए। तो x square plus y square, ये वन प्लस पी का होल स्क्वायर का भाग दे रहा हूँ, minus two x plus y upon one plus p से एक पावर कैंसिल हो जाएगी, तो one plus p X plus y p plus x plus y p का whole square upon one plus p का होल स्क्वायर बराबर जीरो। ये इक्वेशन हमें दोस्तों दी हुई है। क्लियर सभी स्टूडेंट को? इस प्रकार की इक्वेशन हमारे सामने है। मैं क्या करता हूं, वही चीज पे प्रतिस्थापन कर, अब मैंने क्या कहा था, मैंने आपको क्या बताया था कि x square plus y square की कोई टर्म आ रही है क्या? बिल्कुल आ रही है, और साथ में x प्लस वाई की टर्म भी आ रही है, तो पुट कर दो। ठीक है, तो क्या कर देंगे अपन, पुट कर देंगे। तो देखना x square plus y square की जगह तो पुट कर दो, put x square plus y square बराबर u and x plus y बराबर v। क्लियर सब स्टूडेंट को? ये अपन प्रतिस्थापन इक्वेशन में अब करेंगे। करने के लिए अपने क्या करना होगा, अवकलन कर दो सबसे पहले। ठीक है, सबसे पहले क्या कर दो, अवकलन कर दो। ठीक है, अवकलन करेंगे तो देखना two x plus two y, x के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो y का d y by d x बराबर d u upon d x and इसका भी कर दो तो x का तो one plus d y by d x बराबर d v upon d x. अब दोस्तों हम क्या जानते हैं, हम एक चीज जानते हैं कि sir d y by d x का मान तो p होता है, यानी कि टू तो कॉमन ले लो तो x प्लस वाई पी बराबर d u upon d x and इसका मतलब क्या होता है सर, p होता है, तो वन प्लस पी बराबर d v upon d x. ठीक है, अब इस समीकरण में, इस वाली समीकरण में इसका भाग दे दो। ठीक है, इसका भाग दे दो तो two x plus y p upon one plus p बराबर डी एक्स से डी एक्स कैंसिल हो जाएगा, ऊपर तो बचेगा डी यू, नीचे बचेगा डी वी. ऊपर तो क्या बचेगा, डी यू बचेगा, नीचे क्या बचेगा, डी वी बचेगा। क्लियर है सभी स्टूडेंट को? इसको पी मान लो, सॉरी पी डैश मान लो, पी तो माना हुआ है, तो two x plus y p upon one plus p बराबर पी डैश। ठीक है, इसको क्या मान लिया, पी डैश मान लिया। अब अपनी इक्वेशन किस फॉर्मेट में बननी चाहिए, अब अपनी जो क्लेरो की इक्वेशन जो बनेगी वो क्लेरो की इक्वेशन किस प्रकार की होनी चाहिए, आपको ये आइडिया पहले से रहना चाहिए। आप जैसे ये प्रतिस्थापन करो, प्रतिस्थापन करो तो आप ये आइडिया लगा लो आपकी इक्वेशन किस फॉर्मेट में बदलेगी, ताकि आपकी गलती होने की संभावनाएं कम हो जाए। तो ध्यान दो, ध्यान दो, सबसे पहले इक्वेशन में पी डैश बराबर क्या है, d u upon d v है, और जब पी बराबर अपनी d y by d x होता है, इस रूप में अगर इक्वेशन होती है तो अपन जो क्लेरो की इक्वेशन होती है वो क्या होती है, y बराबर p x plus f p, मतलब ये वाला p तो यहाँ, ठीक है, ये वाला y यहाँ, यही कहानी है। तो देखो, और साथ में जिसके रिस्पेक्ट में है वो मल्टीपल में, यानी कि इस बार किसके रिस्पेक्ट में हो रहा है, ये d u upon d v है, d u upon d v है मतलब u के बराबर होगा, ठीक है, u के बराबर होगा, p डैश होगा और इसके मल्टीपल में जिसके रिस्पेक्ट में है v plus f p dash, मतलब अपनी इक्वेशन जो बनेगी क्लेरो की वो u बराबर p dash v plus f p dash इस फॉर्मेट में बनेगी। क्लियर सभी स्टूडेंट को ये चीज समझ में आई होगी, इस फॉर्मेट में अपनी इक्वेशन चेंज होगी। तो कर देते हैं, सारे के सारे रिजल्ट अपने पास आ गए, इनका प्रतिस्थापन करते हैं अब, ठीक है, इनका क्या करते हैं, प्रतिस्थापन कर देंगे तो अपना काम हो जाएगा। तो देखना, अब देखो चलते हैं, x square plus y square की जगह तो हमें पुट करना है u, तो u minus two x plus y upon p upon one plus p, two x plus y upon p की जगह हमें पुट करना है p डैश और x प्लस वाई की जगह करना है v, तो p डैश v प्लस इसकी जगह हमें क्या पुट करना है, x प्लस वाई पी का होल स्क्वायर, तो p डैश का स्क्वायर, p डैश का स्क्वायर और बट्टे में दो भी आ रहा है, ठीक है, बट्टे में क्या आ रहा है, दो भी आ रहा है, तो दो का स्क्वायर चार हो जाएगा, बराबर में क्या आ गया दोस्तों, जीरो आ गया। सारी टर्म को u के बराबर ले लो तो u बराबर p dash v plus p square by four. देखो यही तो है, यही तो अपन ने लिखी थी क्लेरो की इक्वेशन इस प्रकार से बनेगी, तो यही तो बन रही है u बराबर p dash v p dash v plus f p dash, मतलब p डैश का कोई फंक्शन, p डैश का कोई फंक्शन आ रहा है, ये p डैश है, ये क्या है, p डैश है, p डैश का स्क्वायर। अतः यह अतः यह क्लेरो की समीकरण है, इसलिए p डैश बराबर कोई कांस्टेंट c पुट कर देते हैं, तो u बराबर C V plus C square upon four, ठीक है, वापस पुट कर दो u की जगह तो x square plus y square, v की जगह सी वी की जगह क्या पुट करोगे, x plus y plus c square by four. ये हमारा क्या होगा, फाइनल आंसर होगा, ठीक है। तो मोटी मोटी बात यही है, क्लेरो में बदलने के लिए आपको सिर्फ प्रतिस्थापन करने हैं। प्रतिस्थापन आप अपनी मर्जी से कुछ भी कर लो, एक आइडिया मेरे द्वारा आपको दिया गया है कि किसके स्थान पर आप क्या पुट कर सकते हो, ठीक है। आगे कुछ ऐसी भी चीज़ें आएगी जहां आपको पुट करने पड़ेंगे, खुद से भी मानने पड़ेंगे, क्योंकि इसका कोई मेथड नहीं है, इसका कोई रूल नहीं है। बस जो टर्म एक्स्ट्रा है वाई स्क्वायर के बराबर तो देखो v मानना ही मानना है, ठीक है, क्योंकि y को जब तक चेंज नहीं करेंगे जब तक अपनी क्लेरो में चेंज होगी नहीं, तो y को तो बदलना ही है, y स्क्वायर बराबर तो v मानना ही मानना है। उसके अलावा और देख लेना एक्स्ट्रा चीजें समीकरण में आपको क्या दी हुई है, उसके अकॉर्डिंग चल लेना।
आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है अपना क्वेश्चन नंबर तीन हो गया, क्वेश्चन नंबर चार लेते हैं अब। क्वेश्चन नंबर चार हमें दिया हुआ है y बराबर two p x plus y square p cube. ये क्वेश्चन हमें दिया हुआ है y बराबर two p x plus y square p cube, ये क्वेश्चन हमें दिया हुआ है। इसको करते हैं, सॉल्यूशन करते हैं इसका। तो देखना, पुट कर दो y स्क्वायर। अब देखो x ही है इसमें तो, तो x स्क्वायर बराबर तो कुछ करना ही नहीं है, हमारा तो काम y स्क्वायर को कुछ मानना होता है। तो y स्क्वायर बराबर v पुट कर दो, तो two y d y by d x बराबर क्या हो जाएगा अपना d v upon d x. अब हम जानते हैं टू वाई पी बराबर पी डैश, ठीक है, तो पुट कर दो आप सारी वैल्यू जिसकी जगह जो होना है। तो p की जगह हमें पुट करना है p dash upon two y. तो देखना y बराबर टू एक्स, पी की जगह क्या करना है p dash upon two y plus y square ऐसा कैसा पी क्यूब मतलब पी डैश क्यूब आठ वाई क्यूब। तो यहां से देखो दो से दो कैंसिल, वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कैंसिल, वाई बच जाएगा। तो y बराबर x p dash upon y plus p dash cube बटा आठ वाई। वाई एलसीएम ले लो और उधर भेज दो, तो वाई स्क्वायर बराबर वाई एलसीएम लिया और उधर भेज दिया, तो वाई स्क्वायर बराबर x p dash plus p dash cube. Clear सभी स्टूडेंट को? वाई स्क्वायर बराबर हमने क्या माना है, तो v बराबर x p dash plus p dash cube. ये क्या आ गई दोस्तों, हमारी क्लेरो की समीकरण आ गई। ये क्या आ गई, हमारी क्लेरो की समीकरण आ चुकी। क्लियर है सभी स्टूडेंट को? क्लेरो की समीकरण आ चुकी। तो हम क्या करेंगे, इसमें पुट कर देंगे पी डैश बराबर सी कोई कांस्टेंट, तो v बराबर x c plus c cube. ये क्या है अपना फाइनल आंसर है। देखो छोटे छोटे से क्वेश्चन है, बस ये पता लगा लो किसमें क्या पुट करना है। तो आइडिया आपको हो चुका होगा। इसमें देखो x तो हमें चाहिए ही था, x हो तब तक कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, x स्क्वायर आ रहा है तब पुट करना है। X तक तो वैसा का वैसा रहने दो, बाकी जो भी है फिर पुट करते जाओ। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन है अगला अपना P x minus y, P x minus y, P y plus x, P y plus x बराबर एच स्क्वायर पी, बराबर एच स्क्वायर पी। अब एक चीज देखना यहां से, ठीक है, बराबर में एक बार क्वेश्चन दोबारा चेक कर लेते हैं। क्वेश्चन दिया हुआ है P x minus y, P x minus y, P y plus x, P y plus x बराबर एच स्क्वायर पी, ये क्वेश्चन दिया हुआ है। इसका सॉल्यूशन हम करते हैं। तो सॉल्यूशन देखना, अब देखो क्या माने, मल्टीप्लाई में है ये पी एक्स इस एक्स से मल्टीप्लाई होगा तो एक्स स्क्वायर की टर्म बनेगी, वाई स्क्वायर तो हम वैसे ही मानकर चलते हैं, एक्स स्क्वायर की टर्म बन रही है तो एक्स स्क्वायर बराबर भी मानो, तो वाई स्क्वायर बराबर तो वी मानो, एक्स स्क्वायर बराबर यू मानो। क्यों माना? क्योंकि सर इसमें एक्स स्क्वायर बन रहा है और एक्स स्क्वायर के बराबर तो हमें कुछ ना कुछ मानना ही है। देखो पी एक्स जब इससे मल्टीप्लाई होगा तो एक्स स्क्वायर बनेगा। करो solve, two y d y बराबर डी वी एंड, ठीक है ऐसे ही कर लो, ठीक है, and two x d x बराबर डी यू, भाग दे दो, two y d y upon two x d x बराबर d v upon d u. Clear student को इस इक्वेशन में इसका भाग दे दिया, टू से टू कैंसिल हो गया, एक्स अपॉन वाई को उधर भेज दो, तो d y by d x बराबर x upon y d v upon d y. अब d y by d x का मतलब तो होता है पी एक्स अपॉन वाई ऐसा का ऐसा, d v upon d y की जगह d v upon d u की जगह रख दो पी डैश। सारी की सारी वैल्यूज इस इक्वेशन में रखो। पी की जगह क्या रखना है, x upon y P dash और एक्स ऐसा का ऐसा, फिर माइनस वाई ऐसा का ऐसा, इंटू पी की जगह रखना है x upon y P dash y ऐसा का ऐसा प्लस एक्स ऐसा का ऐसा बराबर एच स्क्वायर पी की जगह रखना है x upon y P dash. ये इक्वेशन आ गई। अब पहले तो ये देखो क्लेरो की समीकरण क्या बनेगी, क्लेरो की समीकरण क्या बनेगी। अब p बराबर अगर dy by D x होता है तो क्लेरो की समीकरण होती है y बराबर p x plus f p। अब अपने पास p dash बराबर dv upon D U है तो v बराबर p dash u plus f p dash, ठीक है, इस प्रकार की समीकरण बनेगी। ठीक है, तो देखो कैसे बनेगी, ये x इंटू एक्स क्या बन जाएगा, x स्क्वायर बन जाएगा। x इंटू एक्स क्या बन जाएगा, x स्क्वायर बन जाएगा। तो देखना x square p dash, y LCM लोगे तो क्या बन जाएगा, y स्क्वायर बन जाएगा, अपॉन में y आ गया, इंटू यहां से y से y कैंसिल, ठीक है, y से y क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, ये उड़ा दो, ठीक है, ये उड़ा दोगे तो आपके पास अंदर बचेगा x p dash plus x बराबर इधर बचेगा h square x upon y p dash. Clear सभी स्टूडेंट को? Y से y उड़ा दो, ये लो उड़ा दिया, y से y भी उड़ा दिया। अब पुट कर दो भाई साहब x स्क्वायर की जगह तो पुट कर दो u, तो u square p dash minus y square की जगह पुट कर दो v, तो v यहाँ x p dash plus x बराबर h square x p dash. यहां तक समझ में आ गया होगा। हमें किसके बराबर रिजल्ट चाहिए था, हमें तो v के बराबर चाहिए था। तो सर सबसे पहले इसको तो नीचे भेजो, तो u square p dash minus v बराबर h square x p dash upon x, x common लो यहां से, x कॉमन लोगे तो वन प्लस पी डैश, ठीक है, x से x कैंसिल। अब v को उधर भेजो, इसको इधर ले आओ, तो v बराबर, v को उधर भेजा तो ये ऐसा कैसा u square p dash minus h square p dash upon one plus p dash, ये समीकरण अपनी आ गई, ठीक है। अब देखो एक सेकेंड, यहाँ u स्क्वायर आ रहा है, u स्क्वायर नहीं आना चाहिए, यहाँ u ही आना चाहिए। x स्क्वायर बराबर u ही तो पुट करना है अपन ने, u स्क्वायर नहीं पुट नहीं करना था, ये u स्क्वायर नहीं है, x स्क्वायर की जगह u ही पुट करना था, ये u की जगह अपन ने x square by mistake put कर दिया। अब देखो अपनी इस फॉर्मेट में आ रही है इक्वेशन, v बराबर p डैश u प्लस या माइनस जो भी है एच स्क्वायर पी डैश, कोई पी डैश का फंक्शन आ रहा है। अतः मैं क्या कहूंगा, अतः यह क्लेरो की समीकरण है, क्लेरो की समीकरण है तो वापस v बराबर पुट कर दो, v बराबर u c minus h square c upon one plus c. Clear, v का मान पुट कर दो, y स्क्वायर बराबर x square c minus h square c upon one plus c, ये क्या होगा, इसका फाइनल आंसर होगा। यही क्या होगा दोस्तों, इसका फाइनल आंसर होगा। तो अपना एक क्वेश्चन इसी के साथ और कंप्लीट होता है, ठीक है। तो आई होप आप सभी स्टूडेंट को इस टाइप के क्वेश्चन सारे के सारे क्लियर हो चुके हैं, ठीक है। पूरा का पूरा मैटर क्लेरो इक्वेशन का पुट हो चुका, समझ में आ गया होगा। आगे की क्लास में हम बढ़ेंगे और बात करेंगे विचित्र हल के बारे में, यानी कि सिंगुलर सॉल्यूशन के बारे में, ठीक है, जो अपनी अंतिम एक्सरसाइज रहेगी। हो सकता है उस एक्सरसाइज में अपनी दो क्लास भी लग जाए, क्योंकि थोड़ी बड़ी एक्सरसाइज वो है। तो मिलते हैं अपनी अगली क्लास में, या हो सकता है अगर मैं ये भी देखूंगा इसमें कुछ क्वेश्चन ऐसे जो हैं जो आपसे ना हो पाए तो पहले उन क्वेश्चन को उठा लेंगे, उसके बाद आगे कर लेंगे, ठीक है। तो देख लेंगे जो भी जिस प्रकार से भी सिचुएशन रहेगी अपनी अगली क्लास में, ठीक है। अगला टॉपिक स्टार्ट करना है या इसी के ऊपर और क्वेश्चन करने हैं वो अपन अगली क्लास में डिसाइड कर लेंगे। तो मिलते हैं अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ रहे, धन्यवाद।